इस वीडियो में आज हम बात करेंगे जो रिले देख रहे हो इसका फुल डिटेल्स, मतलब इसका वायरिंग, ये किस तरह काम करता है और इसका जो सिस्टम है वो किस तरह रहता है। तो सबसे पहले इसका जो नाम होता है, इसको क्या क्या नाम पे बोला जाता है। इसको एक तो preventer relay बोला जाता है, दूसरा SPPR बोला जाता है, तीसरा voltage scanner relay बोलता है। तो इसका जो सिस्टम है, इनपुट जो लाइन है वो 3 फेज़ होता है इनपुट, और 3 वाट का लोड कैपेसिटी होता है और 415 वोल्ट और 50 से लेके 60 एच जेड तक ये इनपुट लोड ले सकता है। इसका आउटपुट जो होता है आप 230 आउटपुट पे यूज़ कर सकते हो। तो वो जो लोड होता है वो 1.5 से लेके 5 एम्पेयर तक होता है। और डीसी यूज़ करेंगे तो 30 वोल्ट डीसी तक वो काम करेगा। मतलब इनपुट और आउटपुट, इनपुट जो होता है वो 3 फेज़ होता है, लेकिन आउटपुट में जो सप्लाई यूज़ करने के लिए यूज़ करते हो वो एसी भी यूज़ कर सकते हो और डीसी भी यूज़ कर सकते हो। लेकिन वो लोड जो होता है एसी होता है 1.5 और डीसी होता है 30 वोल्ट। तो चलिए देखते हैं इसका रिले का रिले का जो वायरिंग है वो। जैसे ऊपर का जो आप देख रहे हो रेड येलो ब्लू, उस पर 3 फेज़ इनपुट होता है तो अंदर का जो सर्किट है वो ऑन हो जाता है और नीचे 15, 16 और 18 रहता है। 15 जो होता है वो एनसी होता है, नेचुरली क्लोज होता है, और 18 जो होता है नेचुरली ओपन होता है। लेकिन 15 पे जो सप्लाई आप इनपुट करेंगे वो 18 से आउटपुट होगा। मतलब नॉर्मली ये क्लोज रहता है, कुछ प्रॉब्लम होगा तो वो 18 नंबर का जो पॉइंट है उस पर कट कर देगा और आप जो पर्पस पे यूज़ करते हो उसको बंद कर देगा। जैसे हम ऊपर भी लिखे ये क्या क्या काम करता है। जैसे सबसे पहले लिखा है हेल्थी, मतलब आपका सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम नहीं है। सिस्टम में मतलब आपका जो इनपुट वोल्टेज है वो सही जगह पे लगा हुआ है और उस पर वोल्टेज में कोई डिफरेंस नहीं है, तो वो लाइट फिक्स जलता रहेगा। उसके बाद आता है फेज लॉस, मतलब आपका 3 फेज के अंदर कोई भी एक फेज रेड येलो ब्लू कोई भी एक फेज नहीं रहेगा तो वो लाइट बंद रहेगा। और तीसरा जो है एसाइमेट्री, एसाइमेट्री में क्या होता है, आपका जो सर्किट है अंदर का, वो सर्किट में कुछ प्रॉब्लम होगा, मतलब आउटपुट नहीं निकलेगा, सर्किट ऑन ही नहीं होगा, तो उस पर लाइट मतलब स्पीड से ब्लिंकिंग करेगा। और फेज सीक्वेंस, फेज सीक्वेंस मतलब क्या है, एक फेज से दूसरा फेज का जो वोल्टेज डिफरेंस है वो 18 वोल्टेज से ज़्यादा होगा या 18 वोल्टेज के आसपास होगा तो वो लाइट स्लो ब्लिंकिंग करेगा। वो काम कैसे करता है, जैसे अभी इनपुट पे रेड येलो ब्लू 3 फेज इनपुट करते हो तो ये सेंटर का जो लाइट दिख रही है एलईडी वो जलता रहेगा, मतलब ऑन हो जाएगा, मतलब अंदर का जो सर्किट है वो भी ऑन हो जाएगा। जब अंदर का सर्किट ऑन हो जाएगा तब अब 15 नंबर पे जो सप्लाई इनपुट करेंगे वही सप्लाई 18 नंबर से आउटपुट करेगा। इसमें क्या होता है, इंडोर का जो सीपी होता है जो फाइव एम्पेयर का होता है वो सप्लाई पंद्रह नंबर पे होता है और वही सप्लाई एलपीएचपी वाया होके पंद्रह नंबर पे आता है मतलब, और वही सप्लाई आउटपुट अठारह नंबर से होके कॉन्टैक्टर पे एल टू में जाता है। एल वन पे फेज होता है और एल टू में, सॉरी एल वन पे न्यूट्रल होता है, एल टू में ये सप्लाई सीपी से होके आता है। तो कॉन्टैक्टर का जो कॉयल है वो ऑन हो जाता है, फिर कॉन्टैक्टर का इनपुट जो है वो आउटपुट पे आउट हो जाता है। फिर आप जो कंप्रेसर हो जो भी हो जो पर्पस पे यूज़ करती हो वो चालू हो जाता है। जैसे ये मशीन पे जैसे अभी पावर ऑन किया हूँ, जैसे अभी ये जो लाइट देखो फिक्स जल रहा है, फिक्स जल रहा है मतलब इसका रेड येलो ब्लू इस पर कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। रेड की जगह रेड, येलो की जगह येलो और ब्लू की जगह ब्लू लगा हुआ है और इसका जो वोल्टेज है वो भी डिफरेंस नहीं है, इसके लिए लाइट फिक्स जल रहा है। जैसे रेड रेड फेज ऑल्टरनेट हो जाएगा तो भी ये लाइट ब्लिंक करेगा। तो कॉन्टैक्टर का जो प्लांजर है अभी ऊपर तरफ है, क्योंकि इंडोर का जो सीपी है वो अभी तक आउटपुट नहीं किया। आउटपुट होगा तो वो सप्लाई आउटडोर का एलपीएचपी वाया होके फिर preventer relay के पंद्रह नंबर पे जाता है और वही सप्लाई आउटडोर मतलब preventer relay अठारह नंबर से आउटपुट करके कॉन्टैक्टर का ए टू में देता है। तब कॉन्टैक्टर का जो प्लांजर है अभी देखो बाहर तरफ है, ये अंदर तरफ बैठ जाएगा। फिर क्या होगा, कॉन्टैक्टर का नीचे तरफ जो सप्लाई दिया हुआ है वो ऊपर तरफ चला जाएगा, फिर आपका जो कंप्रेसर है वो चालू हो जाएगा। जैसे अभी देखो ये मशीन चालू हो गया है और इसका जो कॉन्टैक्टर का जो फ्लांजर है, एक मिनट दिखाता हूँ इसको। कॉन्टैक्टर का जो फ्लांजर है ये देखो अंदर तरफ बैठ गया है, मतलब नीचे का जो सप्लाई है वो ऊपर का जो कनेक्टर है इसके साथ कनेक्ट हो गया है और कंप्रेसर स्टार्ट हो गया है। इस तरह ये काम करते हैं। तो चलिए इसका जो तीनों फेज है रेड येलो ब्लू उसका एम्पेयर भी चेक कर लेते हैं। जैसे भी रेड पे ले रहा है seven point five six, red पे ज़्यादा ले रहा है क्योंकि रेड के साथ इंडोर का जो सप्लाई है, इंडोर का फैन और इंडोर का जो पीसीबी है उसको ऑन करने के लिए फेज़ न्यूट्रल देना पड़ता है, वही फेज रेड के साथ कनेक्ट है। अब येलो पे फोर पॉइंट फाइव वन मतलब येलो पे कम है और ब्लू पे भी एक मिनट फाइव पॉइंट थ्री नाइन व फोर टू ऐसे है, मतलब रेड पे सबसे ज़्यादा ले रहा है। रेड पे सबसे ज़्यादा इसलिए ले रहा है क्योंकि रेड के साथ इंडोर का जो सप्लाई है उसके साथ कनेक्ट है, इसके लिए रेड पे सप्लाई ज़्यादा ले रहा है और रेड पे एम्पेयर लोड ज़्यादा ले रहा है। मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब एंड लाइक करना और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना। इस टाइप वीडियो सबसे पहले।